तो आज के वीडियो में हम देखेंगे Intellectual Property Rights जो है ग्रुप सी के अंडर। तो कौन से कौन से क्वेश्चन पूछे गए थे और कौन से क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं, हम लोग इन डिटेल में डिस्कस करेंगे। तो मैं अब मैं स्वागत करता हूं आपका Ameyzingg Engineers में। तो सबसे पहले देखते हैं कि Intellectual Property Rights होता क्या है, basic definition. So intellectual property rights यानी कि IPR are legal rights that protect the creation of the mind और intellect such as inventions, literacy and artistic work, symbols, names, design and trade secrets. तो Intellectual Property Rights मतलब जो कुछ भी आपने अगर डिज़ाइन किया रहेगा, खुद से इन्वेंट किया रहेगा, आपके खुद की यहाँ पे इनोवेशन रहेगा, आपने खुद खुद डिज़ाइन किया रहेगा, तो उस पर सिर्फ आपका ही हक होना चाहिए, कोई उसको कॉपी ना करे। तो इसलिए ये Intellectual Property Rights के ज़रिए ये हम लोग खुद के नाम पे उसको रजिस्टर कर सकते हैं। So these, these rights grant exclusive ownership and control to creators or owners of the intellectual property, allowing them to use, profit from or prevent others from using their creation without permission. तो आपके परमिशन के बिना कोई कॉपी भी नहीं कर सके, आपको खुद उसकी ओनरशिप हो सकती है और अगर आपको चाहिए तो उसके हेल्प से आप प्रॉफिट भी है वो कमा सकते हो विद हेल्प ऑफ कॉपीराइट वगैरह। तो क्या क्या होता है इन डिटेल में डिस्कस करेंगे। तीन टाइप मेजर टाइप्स होते हैं। सबसे पहले होता है ट्रेडमार्क, उसके बाद होता है कॉपीराइट और थर्ड होता है पेटेंट। तो आपने तीनों के नाम सुने रहेंगे, लेकिन कहीं ना कहीं पे आपको शायद कंफ्यूजन होता रहेगा। तो देखते हैं क्या होता है। ट्रेडमार्क होता है यूजुअली ब्रांड्स के लिए, ब्रांड्स होते हैं वो ट्रेडमार्क करते हैं। कॉपीराइट होता है वो मोस्टली ऑथर्स वगैरह होते हैं, या फिर जो क्रिएटिव फील्ड में होते हैं वो कोई अपना गाने का लिरिक्स हुआ या फिर कोई भी एक पर्टिकुलर ऑथर ने नॉवेल वगैरह लिखा तो उसके रिगार्डिंग वो कॉपीराइट ले सकते हैं, या फिर कोई आर्टिस्ट ने अगर पेंटिंग ड्रॉ की तो उसके अकॉर्डिंग वो कॉपीराइट वगैरह ले सकता है। उसके बाद है पेटेंट, तो मोस्टली इन्वेंशंस के लिए होता है। कोई भी अगर साइंटिस्ट रहेगा या फिर कोई अगर इनोवेटर रहेगा, कोई अगर रिसर्चर रहेगा तो उसने इन्वेंट किया तो उसको पेटेंट है वो उसके नाम पे मिल जाता है। पर्पस यहाँ पे देख सकते हैं, डिस्टिंग्विशेस the product और the service from the competitors. तो कोई भी आपका एक नाम है, यूनिक नाम है, तो कोई दूसरा वो कॉपी ना करके उस खुद के नाम पे वो ना बेचे, तो इसके लिए हम लोग ट्रेडमार्क करके लेते हैं। नहीं तो बड़े-बड़े कंपनी जैसे किसी ने अगर लॉन्च किया कोई एक नया प्रोडक्ट तो दूसरे क-, जो छोटी कंपनी होगी वो उसको कॉपी कर लेगी और वहाँ पे जो कस्टमर्स है वो कंफ्यूज हो जाएंगे कि एक्चुअल ओरिजिनल वगैरह प्रोडक्ट कौन सा है, क्योंकि सेम नाम दोनों की तरफ यहाँ पे मिलेगा इसलिए। उसके बाद है पर्पस इसका क्या होता है कॉपीराइट का, the protect the original creative and और इंटेलेक्चुअल वर्क। प्रोटेक्शन करने के लिए आप चाहिए तो उसको, अ, पैसे में आप उसको अगर आपको चाहिए तो उससे पैसे भी कमा सकते हो कॉपीराइट्स का, वो हम लोग आगे देखेंगे। एंड पेटेंट का पर्पस क्या होता है, तो grants exclusive right to exploit an invention. Example क्या क्या होते हैं ट्रेडमार्क के, वर्ड्स होते हैं, लोगोज होते हैं, स्लोगन्स होते हैं, या फिर कलर कॉम्बिनेशन अगर कुछ जगह पे रहेगा तो वहाँ पे आप उसको, अ, ट्रेडमार्क है वो कर सकते हैं। एग्जाम्पल्स क्या होते हैं कॉपीराइट के, music, art and photography, and patent के मेडिकल डिवाइसेस, टेक्नोलॉजीज या फिर कोई भी अगर इनोवेशन रहेगा वो।
उसके बाद है टाइम लाइन, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ये पता नहीं होता है बहुत स्टूडेंट्स को। तो ट्रेडमार्क का इनडेफिनेट टाइम के लिए होता है, यानी कि एक बार अगर ट्रेडमार्क करे तो परमानेंट आपके पास ही रहेगा। कॉपीराइट का एक टाइम लिमिट होता है 70 से लेके 770 ईयर्स तक उसका टाइम लिमिट होता है। और जो पेटेंट होते हैं वो यूजुअली 15 से 20 साल के लिए यहाँ पे वैलिड होते हैं। ओके, तो इसके साथ साथ और एक है ट्रेड सीक्रेट्स। तो ट्रेड सीक्रेट्स क्या होते हैं? So includes the confidential business information such as formulas, processes, customer list और मार्केटिंग स्ट्रेटेजीज भी प्रोवाइड अ कॉम्पिटिटिव एडवांटेज। तो जैसे अगर आपने सुना रहेगा कि के एफ सी का या फिर कोका कोला का, तो इनका जो फॉर्मेशन है ये सिर्फ और सिर्फ एक या दो पर्सन्स को ही पता है कि के एफ सी का जो कुछ भी चिकन रहेगा या फिर कोका कोला का जो कुछ भी फॉर्मेशन रहेगा, यानी कि कोका कोला बनाने का जो प्रोसेस, वो सिर्फ एक या दो लोगों को ही पता है और वो कॉन्फिडेंशियल किसी जगह पे वहाँ पे उन्होंने छुपा के रखा है। तो इसलिए ऐसे कुछ ट्रेड सीक्रेट्स वगैरह होते हैं जो सिर्फ और सिर्फ वो कंपनी को एक यूनिक आइडेंटिटी है वो प्रोवाइड करते हैं। तो ये कुछ यहाँ पे सिम्बॉल्स भी है। आर होता है वो रजिस्टर्ड ट्रेडमार्क के लिए होता है, अगर सिर्फ टी एम है तो वो अनरजिस्टर्ड ट्रेडमार्क होता है। कॉपीराइट सी होता है वो कॉपीराइट है, और जो एस एम होता है वो अनरजिस्टर्ड सर्विस ट्रेडमार्क के लिए होता है। ओके, सर्विस ट्रेडमार्क भी अलग होता है और नॉर्मल ट्रेडमार्क भी अलग होता है। सर्विस ट्रेडमार्क यानी कि यूजुअली कोई भी अगर सर्विस प्रोवाइड कर रहा है कंपनी तो वहाँ पे वो सर्विस ट्रेडमार्क है वो ले सकते हैं। क्वेश्चंस देखते हैं। Which of the following is not a type of the intellectual property right? कौन सा intellectual property right नहीं है? पेटेंट है, कॉपीराइट है, ट्रेडमार्क भी है, कॉन्फिडेंशियलिटी, ये कोई आईपीआर नहीं है। नेक्स्ट है what is the primary purpose of the intellectual property right. So primary purpose वगैरह पूछे जाते हैं, अभी एग्जाम में पूछे गए हैं। तो प्राइमरी पर्पस या फिर मेन गोल या फिर मेन एम ऐसे नाम से आ रहा है, तो ये देखना जरूर से आ सकता है शायद। तो क्या होता है, to encourage the innovation and creativity, to limit the access to knowledge and information, to promote monopolies in the market, या फिर to restrict the technologies advancement. Option जो ए है वो ज़्यादा सूटेबल ऑप्शन है, to encourage the innovation and creativity, क्योंकि जितना आप खुद से इनोवेट और क्रिएट करें उतना आपके लिए अच्छा है। उसके आपके नाम पे भी बहुत सारे जो पेटेंट्स वगैरह है वो यहाँ पे लग जाएंगे, या फिर कोई भी कॉपीराइट है वो आप वहाँ पे ले सकते हो, उससे अर्न भी कर सकते हो। तो कॉपी करने का वहाँ पे जो चांसेस है वो कम हो जाएगा। सारे जो सारे के सारे इंडिविजुअल्स है खुद से कुछ इनोवेटिव या फिर क्रिएटिव करने का कोशिश करेंगे, नहीं तो एक दूसरे का कॉपी करने लगेगा तो कोई मतलब भी नहीं है। नेक्स्ट है in which article is intellectual property rights outline. तो आर्टिकल 27 यहाँ पे इसका करेक्ट आंसर है। आपको सिर्फ बाय हार्ट ही करना पड़ेगा, दिमाग में रखना सिर्फ एक नंबर ही है। Intellectual property rights article 27 के अंडर यहाँ पे कवर होते हैं। आगे है how long does the intellectual property last after the death of the author. Author के डेथ के बाद इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी यानी कि कौन सी कोई प्रॉपर्टी होगी यहाँ पे इंटेलेक्चुअल, तो कॉपीराइट वाली, क्योंकि ऑथर का या फिर क्रिएटिव फील्ड का कॉपीराइट होता है वो कॉपीराइट के अंदर आता है। करेक्ट। तो यहाँ पे 70 ईयर्स अभी हम लोगों ने देखा था, यहाँ पे इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। 70 से लेके 170 ईयर्स देखा था, तो यहाँ पे 70 करेक्ट आंसर है।
Which of the following identifies as a trademark. Trademark के अंदर क्या क्या आता है? नेम आता है, सिंबल भी आता है और लोगो के लोगो भी आता है, करेक्ट। हम लोगों ने अभी देखा था लिस्ट में, वहाँ पे जाके आप चेक कर सकते हो। नेक्स्ट है which IPR protects the way a product look और इट्स यूनिक डिजाइन फीचर। कोई भी एक प्रोडक्ट है तो कैसा दिख सकता है या फिर उसका कैसा एक यूनिक डिज़ाइन फीचर है तो उसके ऊपर आप क्या लगा सकते हो, कॉपीराइट, ट्रेड सीक्रेट, ट्रेडमार्क या फिर डिज़ाइन पेटेंट। तो कोई भी अगर यूनिक डिज़ाइन है तो उसके लिए आप डिज़ाइन पेटेंट है वो फाइल कर सकते हो। तो इससे ही रिलेटेड सिमिलर टाइप का क्वेश्चन आया था अभी सेवन जून के थर्ड या फोर्थ शिफ्ट में आया था। उसमें क्वेश्चन पूछा गया था कि ऑर्नामेंटल वर्क होते हैं which comes under the which of the intellectual property. Ornamental work यानी बेसिकली ज्वेलरी रहे, रहेगा, यानी कि अगर कोई भी डिजाइनर नेकलेस वगैरह रहेगा, हर एक जो ज्वेलर शॉप रहते हैं बड़े बड़े जैसे आपने सुना रहेगा, तो वहाँ पे वो खुद के जो डिज़ाइन होते हैं वो दूसरा कोई कॉपी ना करे, तो इसलिए वो वहाँ पे पेटेंट है, वहाँ पे पेटेंट लेते हैं। कौन सा टाइप का पेटेंट? तो वो डिज़ाइन पेटेंट रहेगा, क्योंकि जो ज्वेलरी की रहेगी वो डिज़ाइन वहाँ पे यूनिक रहना चाहिए। आगे है which is a negative aspect of the trademark. Positive तो बहुत सारे हैं, लेकिन यहाँ पे निगेटिव एस्पेक्ट पूछा है। ऑप्शंस देखते हैं। Consumers are able to identify products quickly, नहीं ये तो अच्छी बात है। मोनोपोली पावर, यानी कि आपको ब्रांड देख के आपको समझ में आ जाएगा कि यही इसका ब्रांड है। जैसे अभी आप एग्जांपल लोगे कोलगेट का, तो अगर टूथपेस्ट बोलोगे तो मैक्सिमम टाइम कोलगेट ही अपने माइंड में आता है, तो ये एक मोनोपोली पावर बन गया है। जैसे टूथपेस्ट बोले तो कोई भी टूथपेस्ट बोला तो कोलगेट ही नाम में याद आ याद आता है, या फिर कोई अगर नूडल्स नहीं बोलता, मोस्टली लोग मैगी बोलते हैं, तो ऐसे ही इनका एक स्टेटस सिंबल बन गया है कि इनका नाम पे ही अभी पूरा मार्केट है वो चल रहा है। तो मोनोपोली पावर यहाँ पे क्रिएट हो जाएगा। Brand extension and distinguish duplicate, तो अगर डुप्लीकेट कौन सा है, ओरिजिनल कौन सा है, हम लोग देखते हैं। अभी आपने एग्जांपल भी देखा देखा रहेगा, बिस्लेरी, बिलसेरी वगैरह ऐसा बहुत कुछ अलग अलग करके नाम आता है। पूमा का पोमा वगैरह ऐसा है ना, थोड़ा आइडेंटिफाई चेंज करके वगैरह थोड़ा ऐसा चीप क्वालिटी का प्रोडक्ट बनाते हैं, तो इसलिए ट्रेडमार्क करना बहुत ज़रूरी होता है। तो यहाँ पे ऑप्शन जो सी है वो करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा, ए बी और जो डी है वो तो अच्छी बात है। ब्रांड एक्सटेंशन करना कभी-कभी ट्रेडमार्क के साथ मुश्किल हो जाता है, क्योंकि अभी आपने रिसेंटली देखा रहेगा जैकवार का नाम सुना रहेगा, तो जैकवार का अभी रिसेंटली आपने एड्स भी देखा रहेगा, मुझे बहुत अच्छा लगा और यूनिक भी लगा, क्योंकि जैकवार का मोस्टली क्या होता है, जो बाथरूम फिटिंग्स वगैरह होते हैं, यानी कि टैप हुआ, शॉवर हुआ, तो ऐसे सारी चीज़ें जैकवार के अंदर आती है, करेक्ट। तो अभी रिसेंटली उन्होंने उनके लाइटिंग्स वगैरह लॉन्च किया, लाइटिंग वाली जो सीरीज़ है वो, यानी कि घर के अपने लाइट्स वगैरह होते हैं वो। लेकिन अभी जैकवार सुनते ही हमें क्या याद आता है, तो उनके बाथरूम के फिटिंग्स वगैरह, करेक्ट। तो इन्होंने एक क्रिएटिव आइडिया भी बनाया था कि यहाँ पे लाइट्स वगैरह नहीं, जो बोलते हैं ना यहाँ पे एडवर्टाइजमेंट सुना रहेगा कि आपके जो मीटिंग हॉल में है वो जैकवार लग रहा है, तो देख के क्या लगेगा यार शॉवर या बाथरूम कैसे लगेगा यहाँ पे बाथरूम फिटिंग या फिर बाथ टब वगैरह, तो बाद में बोलते हैं कि नहीं जैकवार के यहाँ पे लाइटिंग लग रहे। तो ऐसा होता है कभी-कभी कि जैकवार सुनते ही अपने माइंड में आता है कि नहीं ये बाथरूम फिटिंग के बारे में बात कर रहे हैं, लेकिन नहीं अभी ये इन्होंने लाइटिंग सेगमेंट में भी यहाँ पे एंट्री कर दी। तो कभी-कभी आपके ट्रेडमार्क के साथ आपके एक आइडेंटिटी छुपी रहती है, तो वो ब्रांड एक्सटेंशन करने में कभी-कभी प्रॉब्लम हो जाती है।
नेक्स्ट है which IPR includes the confidential business information like formulas और कस्टमर लिस्ट। तो जैसे मैंने कहा था कोका कोला का या फिर के एफ सी का, तो फॉर्मूलाज वगैरह वो बहुत कहीं पे, अ, छुपे, छुपा के रखे हैं, तो ये आता है अंडर ट्रेड सीक्रेट के अंडर, ठीक है। चलते हैं आगे। The term of protection for a patent is typically, तो पेटेंट कितने साल के लिए होता है, तो ये प्रोटेक्शन होता है उसका 20 ईयर्स के लिए। ओके, 15 से 20 ईयर्स तक यहाँ पे हम लोगों ने ऑलरेडी देखा था। लाइफ टाइम होता है वो ट्रेडमार्क के लिए होता है। ओके, कंफ्यूज मत होना। आगे है which international organisation promotes the protection of intellectual property rights, तो कौन से ऑर्गेनाइजेशन के अंडर ये Intellectual Property Rights आते हैं, तो नाम से आप पता कर सकते हो इजीली। ऑप्शन सी यहाँ पे करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा, वर्ल्ड Intellectual प्रॉपर्टी ऑर्गेनाइजेशन यानी कि डब्ल्यू आई पी ओ। ओके, इसका फुल फॉर्म भी आपको पता होना चाहिए। और इसी से रिलेटेड क्वेश्चन है कि where is the headquarters of the W I P O, तो इसके लिए आपको पता होना चाहिए डब्ल्यू आई पी ओ का मतलब इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी ऑर्गेनाइजेशन के बारे में यहाँ पे बात हो रही है, तो इसका हेडक्वार्टर्स है जिनीवा स्विट्जरलैंड में। ओके, नेक्स्ट है in which in the context of IPR what does infringement refers to. Infringement मतलब चोरी करना या फिर विदाउट परमिशन उसको यूज करना, तो ये होता है अनऑथराइज यूज और the violation of the IPR. Option जो ए है वो यहाँ पे करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा, यानी कि उसके बिना परमिशन के अगर उसने कॉपीराइट वगैरह कर लिया है या फिर उसने ट्रेडमार्क लिया है, तो उसके बिना परमिशन के अगर आपने उसको यूज कर दिया तो मतलब वो ब्रेक कर दिया उसका जो कॉपीराइट रहेगा, कॉपीराइट रहेगा या फिर ट्रेडमार्क रहेगा, तो, तो उसको कहते हैं इन्फ्रेंजमेंट, यानी कि अनऑथराइज यूज, यानी कि बिना पूछे यूज करना या फिर violation of the IPR। Next question है the brand of a business is dash, तो ये 6 जून के किसी शिफ्ट में पूछा गया था। तो ट्रेडमार्क, कॉपीराइट, पेटेंट या फिर नन ऑफ द अबव। तो ब्रांड्स के लिए यूजुअली ट्रेडमार्क हम लोग यहाँ पे कंसिडर करते हैं, कॉपीराइट और पेटेंट नहीं होता। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, Intellectual Property Right यानी कि IPR protects the use of information and ideas that are of, उसके इथिकल वैल्यूज को वो प्रोटेक्ट करता है, उसके मॉनेटरी वैल्यू को, उसके सोशल वैल्यू को या फिर उसके कमर्शियल वैल्यू को। तो यहाँ पे जो ऑप्शन 4 है वो करेक्ट ऑप्शन रहेगा कमर्शियल वैल्यू को, क्योंकि बिजनेसेस वगैरह में यहाँ पे अगर आपको, अ, कहीं ना कहीं पे एडवांटेज लेना है तो कोई भी कॉपीराइट कॉपी उसको नहीं करना चाहिए, तभी आपको एक, अ, अच्छा सा एडवांटेज मिलेगा। अगर सभी लोग उसको कॉपी करने लगे तो आपका कोई एक यूनिक आइडेंटिटी नहीं बन सकता, तो इसलिए उसका कमर्शियल वैल्यू को मेंटेन करना बहुत इंपॉर्टेंट होता है। तो ये आईपीआर है वो कमर्शियल वैल्यूज़ को प्रोटेक्ट करता है, ना कि इथिकल, सोशल या फिर मॉनेटरी वैल्यूज़ को। नेक्स्ट है the first offence of first offence for infringement of copyright can be for a maximum of imprisonment of a term of. तो यहाँ पे 3 साल का यहाँ पे आपको इम्प्रिजनमेंट यानी कि जेल हो सकता है और मैक्सिमम 2 लाख तक आपको फाइन है वो पे करना पड़ेगा। मिनिमम 50,000 से लेके 2 लाख तक है, ये 50,000 इसका मिनिमम है और जो 2 लाख है वो मैक्सिमम यहाँ पे इसका अमाउंट है। 3 साल का जेल और 50,000 से लेके 2 लाख तक यहाँ पे इन्होंने पूछा, मैक्सिमम यहाँ पे पूछा है ना, तो मैक्सिमम यहाँ पे 2 लाख इसका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा। 2 लाख आपको फी, अ, एज अ वहाँ पे पे, पे करना पड़ेगा। उसके बाद है under which type of agreement royalty is paid on the basis for the sale. तो रॉयल्टी मतलब क्या होता है कि अगर आपने कोई भी कॉपीराइट लिया किसी भी चीज़ का, तो और जैसे उसके कॉपीज़ हर बार बिकते जाएंगे तो आपको कुछ ना कुछ वो अमाउंट है वो मिलते जाएंगे। जैसे अगर कोई भी बुक हुआ, बुक अगर आपने आपके नाम पे कॉपीराइट कर लिया तो जैसे ही आप किसी भी पब्लिशर के साथ डील करते हो तो वो हर एक किताब के साथ साथ हर एक जैसे जैसे किताब बिकती जाएगी उसके अकॉर्डिंग आपको एक फिक्स अमाउंट ऑफ जो रॉयल्टी है तो उसके अकॉर्डिंग वो आपको मिलती जाएगा। आपने हैरी पॉटर का नाम तो सुना रहेगा था, हैरी पॉटर के कोई भी अगर प्रोडक्ट यहाँ पे बिकते हैं हैरी पॉटर के, तो मतलब उसका मूवीज़ का डीवीडी हुआ, अभी तो डीवीडीज़ पॉसिबल नहीं है लेकिन पहले मूवीज़ के डीवीडीज़ थे, या फिर बुक्स के कॉपीज़ अगर बिकते हैं, या फिर उसके कोई भी टी शर्ट रहेगी या फिर और कोई भी अलग जो प्रोडक्ट रहेंगे, तो जैसे ही ये बिकते हैं तो उसके according some amount of percentage उनके जो मेन ऑथर है जेके रोलिंग उनको मिलते जाता है। तो उन्होंने यहाँ पे रॉयल्टी यहाँ पे कर दो। आपका जो एक काम है अगर आपने उसको कॉपीराइट कर लिया और उसके ऊपर रॉयल्टी वगैरह आपको मिलती रहेगी तो थ्रू आउट द ईयर आपके लाइफ के आखिर तक आपको ये कंटिन्यूसली ये जो रॉयल्टी है वो मिलती रहेगी। ठीक है, तो यहाँ पे कॉपीराइट इसका करेक्ट आंसर रहेगा, कॉपीराइट पे ही आप जो रॉयल्टी है वो चार्ज कर सकते हो। ठीक है, तो इतने इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे। अगर जैसे कुछ एडिशनल क्वेश्चन मिले तो मैं जल्द से जल्द कवर करने की कोशिश करूंगा। तो अभी यहाँ पे सी ग्रुप के मैक्सिमम पोर्शन है वो कवर हो गए, तो अभी सिर्फ कैड वाला जो टॉपिक है वही सिर्फ बचा है। बाकी के टॉपिक जो मार्केटिंग वगैरह है, डिजिटल मार्केटिंग, वो आप खुद से कर सकते हो, उसमें ज़्यादा कुछ क्वेश्चन है वो पूछे नहीं जाएंगे। अगर पूछे तो भी आप बहुत ही कॉमन सेंस से उसका आंसर है वो कर सकते हो, क्योंकि सोशल मीडिया या फिर डिजिटल मार्केटिंग, इन्फ्लुएंसर, ये सारी चीज़ें हम लोग अभी डे टू डे लाइफ में तो देखते ही आ रहे हैं। तो अभी सिर्फ कैड वाला टॉपिक है वो बचा, और जो group b है तो group b का अभी अपना जो टॉपिक बचा है वो कौन सा है, तो वो है ब्लॉकचेन एंड टेक्नोलॉजी। ओके, तो वो वो हम मोस्टली आज के लेक्चर आज के दिन में ही कवर कर लेंगे। और जैसे ही कुछ आपको Industry 4.0 के क्वेश्चन मिलते हैं मुझे यहाँ पे सेंड कर सकते हो। अगर आप कुछ कुछ डाउट है नीचे कमेंट्स में पूछ सकते हो या फिर टेलीग्राम पे मैसेज कर देना। और अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो, हेल्पफुल लगा हो तो वीडियो को ज़रूर से एक बार लाइक कर देना, और अगर चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब कर देना। और मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में किसी और टॉपिक के साथ।